Students, I am faculty of Sandipani Higher Secondary School. Today I am gonna teach you EVS subject of class th- uh, third. आज मैं आप लोग को क्लास थर्ड EVS सब्जेक्ट पढ़ाऊंगी। In previous class we already discuss about, we already started our new chapter that is work we do. हम हमारी पिछली क्लास में वर्क we do वाला चैप्टर स्टार्ट कर चुके थे, उसी चैप्टर को हम कंटिन्यूएशन में ले गए। In this chapter what we discuss, इस वाले चैप्टर में हमने क्या डिस्कस करा था, we discuss occupations, occupations discuss करे थे, various types of occupations discuss करे थे। डॉक्टर का क्या ऑक्यूपेशन होता है, कॉबलर का क्या काम रहता है, टेलर का क्या काम रहता है, this various types of occupation we discuss in our previous video. In this today we will discuss about the work in family. As you can see on smart board, the topic is the work family. आज का जो टॉपिक है हमारा इस चैप्टर का वो क्या है, work family. You all are familiar, you all are aware from work and family. This two words, from this two words you all are aware. इन दोनों वर्ड से, इन दोनों शब्दों से आप अवेयर हो, इन दोनों शब्दों का मतलब आपको पता होगा, because in previous class also you studied about work and family. पिछली क्लास में भी आप लोग ने ये वर्क वाला जो वर्ड होगा वो पढ़ा होगा और समझा भी होगा, और जो फैमिली ये भी आपने पढ़ा होगा और समझा होगा। तो वर्क्स इन अ फैमिली, आज हम जो वर्क्स इन अ फैमिली है वो उसमें डिस्कस करेंगे कि different different types of members are living in a family. मतलब कि एक परिवार में अलग-अलग तरह के लोग होते तो किस तरह का काम करते हैं। तो वर्क मतलब क्या होता है, काम होता है, फैमिली मतलब क्या होता है, परिवार होता है। अब family is the smallest unit of society. Family क्या होती है, सबसे छोटी इकाई होती है एक समाज की। मतलब कि जो समाज, समाज किससे मिलकर बना होता है, लोगों से मिलकर बना होता है। जैसे कि अब आप समझिए, आप जिस समाज में रहते हैं, मतलब कि आप जहाँ पर रहते हैं वहाँ पर ऐसा तो नहीं कि सिर्फ आप एक ही लोग हैं, नहीं, एक से ज़्यादा लोग हैं। मतलब कि आप हो, आपकी फैमिली है, आपके फ्रेंड्स हैं, उनकी फैमिली, उनके फ्रेंड्स हैं, उनकी फैमिली, तो ये सब क्या बन गया, हमारा एक समाज बन गया। मतलब कि more than one person live in a society, मतलब कि एक से ज़्यादा लोग रहते हैं तो उसको क्या बोला जाता है, समाज बोला जाता है। और समाज क्या होता है, समाज, समाज को परिवार, समाज जो है वो परिवार से नापा गया है, तो परिवार क्या हो गई, उसकी एक छोटी यूनिट हो गई, मतलब कि इकाई हो गई। All member of a family do work to make it life easy. हमारे परिवार के जो लोग रहते हैं, हमारे परिवार के जो सदस्य होते हैं, जैसे कि father, mother and our brother sister, this is our family members. हमारे फैमिली में कौन कौन है, हमारे फादर हैं, मदर हैं, हमारे ब्रदर सिस्टर है एंड our grand parents, हमारे ग्रैंड पेरेंट्स भी हैं। तो जो फैमिली मेम्बर्स होते हैं वो काम करते हैं ताकि हमारी जो लाइफ हो कैसी हो सके, ईजी हो सके। हम क्या करते हैं, हमारी फैमिली मेम्बर्स क्या करते हैं, काम करते हैं, वर्क करते हैं। क्यों वर्क करते हैं? काम करेंगे तो क्या होगा? In this chapter we are discussing about the various types of occupations. इस चैप्टर में हमने क्या करा, अलग अलग तरह के ऑक्यूपेशन को समझा और ऑक्यूपेशन क्या होता है, काम होता है। अलग अलग काम को समझा जिससे कि हम क्या करते हैं, पैसे अर्न करते हैं, हमें पैसे मिलते हैं। तो अगर हम वर्क करेंगे तो हमारी लाइफ कैसी हो जाएगी, इजी होगी। अब in most families the father goes out to work and earn money. अब सारी फैमिली में क्या होता है, हमारे जो फादर होते हैं, father is the head of family. Father family के फादर जो होते हैं परिवार के क्या होते हैं, मुखिया होते हैं। जैसे कि स्कूल में कौन होते हैं, डायरेक्टर होते हैं, प्रिंसिपल होते हैं, फिर टीचर्स होते हैं, then students होते हैं। तो घर पे कौन होते हैं, हमारे फादर होते हैं, फिर हमारी मदर होती है, then we childrens. मतलब कि जो सबसे ऊंची पोस्ट पर रहता है घर में, मतलब जिसका हम बोल सकते हैं जो लीडर रहता है, जो हेड रहता है, जो पूरे घर को चलाता है, वो कौन है, हमारे फादर है। तो फादर क्या, फादर का काम क्या है, उनको पैसे अर्न करना रहता है, मनी अर्न करना रहता है, जिसकी वजह से वो क्या करते हैं, काम करते हैं। ठीक है। मदर, मदर क्या करती है, what is the work of mother? Mother क्या करती है, हमारी मम्मा क्या करती है, हमारे घर की देखभाल करती है, हमारे, हमारी देखभाल करती है। और कुछ कुछ मदर्स ऐसी होती जो कि क्या होती, वर्किंग वुमेन होती हैं। मतलब कि जो मेन वर्क होता है मदर का वो क्या, जैसे आप सबने भी देखा होगा, आपकी मम्मा क्या करती है, पूरे घर की देखभाल करती है, हमारी देखभाल करती है, हमें जिस चीज़ की ज़रूरत रहती है वो चीज़ हमें देती है, खाना बना, खाना बनाती है, हमारी भी, हमें, हमारी देखभाल करती है, घर की घर का काम करती है। Means this are the this are the works which are which can be done by the mother. ये जो काम की चीज़ें कौन करता है, मदर करती है। पर कुछ मदर्स ऐसी होती जो कि वर्किंग वुमेन होती। वर्किंग वुमेन मतलब कि जो घर के साथ साथ बाहर भी काम करती है। ठीक है, तो हमने अभी तक क्या डिस्कस करा, father, father is the head of the family and father goes out for work to earn money, and mother, mother is the take care of the home and she work, she did, she do household works. अब जैसे कि हमने, हमें पता है कि हमारी फैमिली में कौन कौन है, मदर है, फादर है। Now grandparents usually stay at home and help in small chores and of the house like bringing milk, teaching their grandchildren, cutting vegetables, gardening etcetera. They spend lecture time praying to God, watching TV and reading newspaper. अब जैसे कि आपके घर में आप, हम पहले भी पढ़ चुके हैं, फैमिली में एक न्यूक्लियर फैमिली होती है और एक जॉइंट फैमिली होती है। न्यूक्लियर फैमिली क्या होती है? स्मॉल फैमिली होती है जिसमें कि सिर्फ पेरेंट्स और चिल्ड्रंस रहते हैं, मतलब कि mother and father and their childrens. But joint family क्या होती है? जॉइंट फैमिली क्या होती है? बड़ी फैमिली होती है, मतलब कि जिसमें पेरेंट्स चिल्ड्रंस के साथ साथ किस कौन कौन रहता है, ग्रैंड पेरेंट्स भी रहते हैं। तो आप लोग क्या भी साथ में जॉइंट फैमिली रहते हो कि मतलब कि आपके जो लोग, आप जो लोग हैं उनमें भी ग्रैंड पेरेंट्स साथ में रहते होंगे। तो ग्रैंड पेरेंट्स क्या करते हैं? ग्रैंड पेरेंट्स मोस्टली मतलब कि हमारे जो दादा दादी वो क्या करते हैं, अगर हमारे फादर मम्मा अगर अपना कुछ काम कर रहे हैं, फादर आउट ऑफ हाउस है, मतलब कि घर से बाहर गए हुए काम के लिए, मम्मा भी घर का काम कर रही है, तो वो क्या करते हैं, अपना सारा समय कहाँ पर बिताते हैं, घर पर बिताते हैं। वो जैसे कि अप जो बच्चे होते हैं उनको पढ़ाने लिखाने का भी काम करते हैं वो, या तो फिर वो पूजा पाठ करते हैं, या तो फिर आपने देखा होगा टीवी वगैरह देखते हैं, मतलब कि उनका भी कुछ अलग-अलग काम रहता है जो कि हम देखते हैं। Children help their parent by keeping their things at proper places, doing their homework and helping at home by doing small tracks, task. तो हम ये कह सकते हैं कि चिल्ड्रन का भी क्या काम होता है, चिल्ड्रन भी क्या करते हैं, चिल्ड्रंस का क्या काम होता है, चिल्ड्रंस का अपना होमवर्क करना रहता है। स्कूल से जब जाते हैं तो उनको अपनी पढ़ाई करनी रहती है, उन्हें अपना होमवर्क करना रहता है, उन्हें स्टडी करनी रहती है। तो हम ये कह सकते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट पीपल्स के भी क्या होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के वर्क्स होते हैं। मतलब कि in a family member there are different types of works which we can see in in a family. हम ये कह सकते हैं वर्क फैमिली में कि अलग-अलग टाइप के जो काम होते हैं फैमिली में हमें देखने को मिलते हैं। फादर का काम अलग है, मदर का काम अलग है, ग्रैंड पेरेंट्स का काम अलग है एंड चिल्ड्रंस का काम अलग है। तो we discuss about the work family. Now we will discuss about the working children. Working children discuss करेंगे। वर्किंग चिल्ड्रंस क्या होता है? ऐसे चिल्ड्रंस जो कि क्या करते हैं, अपना काम करते हैं। जैसे there are some childrens who do their homework, who do their study. Childrens का क्या काम होता है? उन्हें पढ़ाई लिखाई से काम होता है। पढ़ाई लिखाई क्या है, उनका काम है। खेलना कूदना मतलब उनका एंटरटेनमेंट है। It is also one type of work. Many young boys often clean cars in the morning and newspapers on the road. Some children are not able to go to school at all. अब जैसे कि अब आप देखिए, अगर किसी के घर में बड़े लोग नहीं रहते हैं तो वहाँ पे हम देखते हैं कि जो छोटे-छोटे बच्चे होते हैं, हमने देखा होगा कि छोटे बच्चे जो रहते हैं सुबह उठ के वो न्यूज़पेपर जो रहते हैं हमारे घर पर ला कर देते हैं, मतलब कि न्यूज़पेपर डिलीवर करते हैं, या फिर जो भी छोटे-मोटे काम हम देख सकते हैं कि गराज वगैरह जो रहता है, साइकिल जहाँ पे हम सुधारते हैं, जहाँ पर गाड़ियाँ सुधारती हैं, वहाँ पर भी छोटे छोटे बच्चे होते हैं जो कि वहाँ पर काम करते हैं। इसी दौरान इसी की वजह से कुछ बच्चे क्या होते हैं, स्कूल नहीं जा पाते हैं। They want to study but are forced to work because their parents can not afford to send their school. वो लोग पढ़ना तो चाहते हैं पर वो पढ़ इसलिए नहीं पाते हैं क्योंकि उनके जो पेरेंट्स हैं वो इतना अफोर्ड नहीं कर पाते हैं कि उनको स्कूल भेज सके। मतलब कि उनमें उनके जो पेरेंट्स होते हैं इतना अपना इतना कमा नहीं पाते कि उनके बच्चे को स्कूल में भेज सके। This childrens work as delivery boys, maid, car cleaner etcetera. Some of them in factories, auto workshop, hotel, etc. to earn money to help their family, to meet their basic needs. They are often underpaid and treated badly. ऐसे जो छोटे बच्चे होते हैं उनकी क्या मजबूरी होती है, क्योंकि उनका क्या करना रहता है, अपना घर चलाना रहता है, अपना घर चलाना रहता है, जिसकी वजह से वो स्कूल नहीं जा पाते हैं और पढ़ाई लिखाई नहीं कर पाते हैं। जैसे कि कुछ छोटे जो बच्चे होते हैं, आपने कभी देखा होगा होटल्स वगैरह आप जाते हैं तो वहाँ पे भी आपको छोटे बच्चे दिखेंगे। बेकरी वगैरह में अगर आप जाते होगे तो वहाँ पर भी आपको छोटे बच्चे दिखेंगे जो कि वहाँ पर काम करते हैं। गराज हो गया, वहाँ पर भी इस तरह के बच्चे जो रहते हैं वो काम करते हैं। और कभी-कभी ऐसा होता है कि वो जितना उनको पे करना रहता है, मतलब जितना उन्हें पैसा देना चाहिए रहता है, उतना वो लोग जो काम करवाता है वो उतना उन्हें पैसे नहीं देता है। और पैसे कमाने के लिए उन छोटे बच्चों को कभी-कभी अपने घर परिवार से भी क्या करना होना पड़ता है, दूर होना पड़ता है। ठीक है। When children below the age of fourteen are made to work it is called child labour. अब चाइल्ड लेबर क्या होता है? चाइल्ड मतलब कि छोटे बच्चे, मतलब कि बाल, और लेबर मतलब क्या होता है, मजदूरी, बाल मजदूरी। मतलब कि अगर कोई बच्चा चौदह साल से छोटा है, चौदह साल से छोटा बच्चा अगर कोई काम कर रहा है कहीं पर, तो वो क्या कहलाता है, बाल मजदूरी कर कहलाता है। चौदह साल से ऊपर का बच्चा काम कर सकता है, पर चौदह साल के नीचे वाला बच्चा काम नहीं कर सकता है। तो वर्किंग इन चिल्ड्रंस मतलब कि वर्किंग इन चिल्ड्रंस में हमने ये देखा कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो कि पढ़ाई से वंचित हो जाते हैं, वंचित मतलब कि पढ़ाई नहीं कर पाते क्योंकि उनकी जो घर की कंडीशन रहती है वो इतनी अच्छी नहीं रहती है, जिसकी वजह से उनको उनके पेरेंट्स क्या कर सके, उन्हें स्कूल पहुंचा सके। और जो छोटे बच्चे होते हैं, मतलब जो चौदह साल से छोटे बच्चे होते हैं, वो अपने घर की ज़रूरतों के लिए, अपनी ज़रूरतों के लिए, अपने परिवार की ज़रूरतों के लिए कहीं ना कहीं छोटे मोटे काम करते हैं। तो we can't say that everyone's life is equal. हम ये नहीं कह सकते कि हर किसी की लाइफ बराबर होती है या फिर एक जैसी होती है।
तो हमने आज क्या पढ़ा? हमने we today we studied about the we studied about the work family and working childrens. Now we will recall few topics of now we will recall few topics of this chapter. Work we do में हमने पढ़ा different types of occupations like carpenter, farmers, tailor, teachers, police, uh, postman, cobbler, doctor. इन सब के काम क्या होते हैं? अलग-अलग होते हैं। हम पहले ही ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। Then we discuss about the community helpers. Community helpers क्या होता है? कम्युनिटी मतलब भी एक क्या होता है, एक सोसाइटी होती है। ऐसे लोग जो कि दूसरों को क्या देते हैं, काम देते हैं, और जब वो काम देते हैं तो उन्हें क्या करते हैं, पे करते हैं, मतलब कि पैसा देते हैं, तो उसको बोलते हैं हम community helpers. Then we studied about the social worker. Social worker मतलब कि समाज सेवक। समाज सेवक कौन होते हैं? जो कि बिना स्वार्थ से, बिना मतलब के, उन्हें पैसे से कोई मतलब नहीं रहता, वो सिर्फ अपने अच्छे कर्म के लिए वो दूसरे लोगों की क्या करते हैं, सेवा करते हैं। जैसे कि हमने मदर टेरेसा के बारे में देखा था, she is mother Teresa, जिन्होंने कि अनाथ बच्चों की क्या करी थी, निस्वार्थ भाव से, बिना मतलब से अनाथ बच्चों की सेवा करी थी। Then we discuss about the work in family. Work in family में क्या होता है, जितने भी मेंबर्स होते हैं उन लोग का काम अलग-अलग होता है। जैसे फादर का डिस्कस करा, मदर का डिस्कस करा, ग्रैंडफादर का डिस्कस करा and we children. And the next topic, last topic is that working childrens. Working childrens मतलब कि जो छोटे-छोटे बच्चे रहते हैं वो किस तरह से कई जगहों पर काम करते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए who makes furniture, who makes furniture and doors with wood, लकड़ियों से कौन फर्नीचर और दरवाजे बनाते हैं, तो क्या बोलेंगे आप? Carpenter. Carpenter makes furniture and doors with wood. Who delivers us letter, letter कौन पहुंचाता है? पोस्टमैन डिलीवर्स लेटर। ठीक है। Who repairs car, car को कौन रिपेयर करता है? मैकेनिक। मैकेनिक क्या करता है? कार को रिपेयर करता है। Who stitches our clothes, हमारे क्लॉथ्स को, हमारे कपड़ों को कौन सिलता है? तो एवरीवन नोज कौन सिलता है हमारे कपड़े को? Tailor. Who stitch the our clothes, tailor is the person who stitch our clothes. ठीक है। This now the different kinds of work people to earn money is called. अलग अलग तरह के लोग जो पैसा कमाते हैं उसको क्या बोला गया है? ऑक्यूपेशन बोला गया है। ऑक्यूपेशन क्या होता है? Different kinds of work people to earn money, उसको क्या बोला गया है? ऑक्यूपेशन बोला गया है। हमें कौन पढ़ाता है?
Teacher teaches us in school. Teacher कहाँ पर पढ़ाती है हमें? स्कूल में पढ़ाती है। और टीचर का क्या काम होता है? पढ़ाने का काम होता है। तो उनका ऑक्यूपेशन क्या हो गया है? पढ़ाना। और कौन हमें पढ़ाता है? तो टीचर हमें पढ़ाता है। ठीक है। Dash won a Nobel Peace Prize in 1979 for her self service towards orphan. ऐसी कौन सी समाज सेविका थी जिसने बिना स्वार्थ से अनाथ बच्चों की सेवा करी थी और जिनको नोबल पीस प्राइज 1979 में मिला था? तो कौन थी? Mother Teresa won a Nobel Peace Prize in 1979। Mother Teresa को प्राइज मिला था। कौन सा प्राइज मिला था? नोबल पीस प्राइज मिला था। ठीक है, तो today we completed our this chapter in class third. आज हमने हमारा वर्क we do वाला चैप्टर क्लास थर्ड में कंप्लीट कर लिया है। In next class we will start our new chapter. Understood? Thank you.